साथियों नमस्कार, मैं Amol Patel, founder chairman managing director Nitaai group, आप सभी का स्वागत कर रहा हूं। इस वीडियो में मैं आपको Nitaai Organics के बारे में बताने जा रहा हूं। साथियों, Nitaai Organics का उद्देश्य है संपूर्ण विश्व में लोगों को जैविक कृषि के प्रति जागरूक करना, जहर मुक्त, रसायन मुक्त, केमिकल फ्री अनाज, सब्जियों, दालों, मसालों का उत्पादन करना और एक ऐसा मंच तैयार करना जिसके माध्यम से संपूर्ण भारत और विश्व के सभी किसान एक मंच पर आकर जैविक कृषि का प्रचार प्रसार कर सकें, जैविक कृषि सीख सकें और एक जैविक बाजार तैयार कर सकें। क्योंकि बहुत सारे किसान हैं जो देश विदेश में जैविक कृषि कर रहे हैं, लेकिन उनके पास एक ऐसा साझा मंच नहीं है जहां से मिलकर वो जैविक उत्पादों को लोगों तक पहुंचा सकें। Nitaai Organics के माध्यम से हम एक ऐसा मंच तैयार कर रहे हैं जिस मंच पर हम स्वयं जैविक कृषि करते हैं, किसानों को जैविक कृषि करना सिखाते हैं और जो किसान पहले से जैविक कृषि कर रहे हैं लेकिन उन्हें अच्छा मंच नहीं मिल पाता है, ऐसे किसानों को हम एक अच्छा मंच तैयार कर रहे हैं और यह एक विश्व स्तरीय मंच है। Nitaai Organics के माध्यम से हमारा लक्ष्य है कि संपूर्ण विश्व को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करना, विश्व के जन जन के लिए शुद्ध सात्विक जैविक उत्पाद और जैविक अन्न और जैविक सब्जियां उपलब्ध कराना। आप देख सकते हैं हम एक Nitaai Organics के पार्टनर संजू पटेल जी के फार्म पर हैं और यह फार्म बहुत ही अच्छे तरीके से बनाया गया है। यहाँ पर प्रेजेंट में सिक्स लेयर फार्मिंग की जा रही है और फ्यूचर में आगे चल के एक ही फार्म में हम दिखाएंगे कि किस प्रकार से जैविक पद्धति से परंपरागत कृषि और आधुनिक कृषि के मिश्रण से हम एक 10 से 12 लेयर फार्मिंग भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि यह एक छोटा सा फार्म है जिसमें ये काले गेहूं लगे हैं, नींबू लगे हैं, मटर लगे हैं और इस तरफ आलू लगे हैं और साथ ही ये टोटल आठ एकड़ का फार्म है जिसमें लगभग 26 प्रकार के जैविक उत्पाद तैयार किए जा रहे हैं जो कि शुद्ध हैं, जैविक खाद और गाय के गोबर से निर्मित हैं और गौमूत्र से निर्मित हैं। साथ ही यहाँ पर प्रोफेशनल तरीके से भी फार्मिंग की जा रही है। तो Nitaai Organics का मुख्य उद्देश्य है कि इस प्रकार के फार्म्स को तैयार करना, डेवलप करना और लोगों तक शुद्ध सात्विक जैविक उत्पाद उपलब्ध कराना। धन्यवाद। जय भारत, जय निताई।